हेलो एवरिवन आज हम मैज पढ़ेंगे स्टान्डर्ड फर्स्ट जिसमें आज हम पढ़ेंगे चेप्टर वन शेप्टर एंड स्पेस शेशा कि मैंने कंटेंट्स में आपको बताया था इस यूनिट में हमें देखना है अलग-अलग सेप्श के बारे में और अलग-अलग चीज, अबजिक्ट्स चो कहां पे है उसके बारे में चलो अपतों देखते हैं इसमें आपको आपके फैवरिट कलर से वो फिल करने है यह cloud है वो sky color का, tree है वो green color का, फिर यह water है river का, आप अपने ही साब से उसमें sky color कर सकते हो, fish है वो कोई भी colorful color की कर सकते हो, hill यानि कि mountain उसमें आप brown color करोगे वेसे ही यह सारा picture है, इसमें आप अपने हिसाब से अलग-अलग favorite color से यह picture है वो feel कर सकते हो Now, हम next row pink पे जाएगे, inside, outside, inside यानि की under और outside यानि की बाहर Question 2, observe the pictures and put right for inside and roam for outside in the given box यानि की यहाँ पे जो drawings दिये है उसको आपको observe करना है, यानि की picture से उसे आपको देखना है फिर decide करना है की कौन सा object या तो जो भी दिया है, animal, birds, इंसान, जिसके बारे में वो inside है या फिर outside अगर inside है तो आपको वहाँ पे right लगाना है और अगर outside है तो आपको वहाँ पे wrong लगाना है फौर्थ, यहाँ पे एक camel और एक औरपका दिया है यह tent है इसमें देखना है, camel है वो tent के inside यानि की अंदर है या फिर bar यानि की outside वेसे ही यह अरपका भी अरप है वो tent के inside है यानि की अंदर या तो फिर outside है तो बाहर ये camel है वो tent के अंदर है नहीं वो tent के बाहर है तो वहाँ पे हम लगाएगे cross बे सही ये अड़ब है वो tent के अंदर है हाँ तो वो tent के अंदर है यानि की inside तो हम वहाँ पे लगाएगे right next number two इसमें दो डोग के बारे में दिया और उसका kanal दिया एक डोग का नाइम है वो rocky है और दूसरे डोग का नाइम है वो tomi है अब हम देखेंगे ये दोनों डोग में से कौन सा डोग है वो inside है और कौन सा डोग है वो outside है चलो देखते हैं रोकी है वो इंसेड है या टोमी तो रोकी है वो केनल के अंदर है यानि की इंसेड इंसेड दिया है तो हमें क्या करना है राइट तो हम रोकी के जो बोक्स दिया है उसमें हम राइट लगाएं वैसे ही टोमी है वो इंसेड है या आउटसेड तो हमें वो आउटसेड आउटस नेक्स्ट नमबर थ्री जिसमें दो केट्स दी है एक केट है वो येलो कलर की है और दूसरी केट है वो ग्रे कलर की है अब हमें देखना है कौन सी केट है वो बास्केट के अंदर है और कौन सी केट है वो बास्केट के बहार अंदर यानि की इनसाइड और आउट यानि की बहार साइड ये लो केट है वो बास्केट के अंदर है या बहार ये लो केट है वो बास्केट के बहार है यानि की आउटस आउटसाड बास्केट के वो हे इंसाड is inside है तो उम्म क्या लगाना है तो उसके box में हम लगाएंगे right नेक्स्ट नमबर फॉर इसमें टोई शोप का पिक्चर दिया है इसमें हमें उब्जव करना है कि कोई सा बोई है वो टोई शोप के अंदर है और कोई सा बोई है वो टोई शोप के बाहर ये ब्लू वाला बोई है वो टोई शोप के अंदर है या बाहर ये blue वाला boy है वो toy shop के अंदर है तो वहाँ पे हम लगाएगे right ये parrot वाला boy है वो toy shop के अंदर है या बहार वो toy shop के बहार खड़ा है तो वहाँ पे लगाएगे हम wrong Now I hope you understand the topic inside and outside